आज हम लोग करेंगे Carrd website builder का डिटेल्ड review. हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स के बारे में बात करता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं Carrd website builder के बारे में। मैंने रिसेंटली इस चैनल पर website builder को कवर करना भी स्टार्ट कर दिया है। हमने यहाँ पर रिसेंटली बात करी थी जायरो के बारे में, उसका review आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। आज हम लोग बात करने वाले हैं Carrd के बारे में। तो Carrd यहाँ पर एक website builder है जो कि मेनली यूज़ किया जाता है वन पेज वेबसाइट्स को बनाने के लिए, वन पेज वेबसाइट्स या फिर लैंडिंग पेजेस को बनाने के लिए। ये डेवलप किया गया था 2016 में एक website डेवलपर के थ्रू। एंड इनका जो लॉन्च करने का मेन मोटिव था वो ये था कि जो website डिज़ाइन का प्रोसेस है उसको यहाँ पर सिंपल बना दिया जाए वन पेज वेबसाइट्स के लिए या फिर लैंडिंग पेजेस के लिए। प्राइसिंग की बात करूँ तो यहाँ पर आपको चार प्लान्स देखने को मिलते हैं। इनका फ्री प्लान भी आता है जिसके लिए आपको कुछ पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, जिसमें आप लोग यहाँ पे तीन वेबसाइट्स को बना सकते हो, लेकिन यहाँ पर उस पर ब्रांडिंग रहेगी Carrd की और आप लोग कस्टम डोमेन का यूज़ नहीं कर सकते हो। जो इनका सब डोमेन रहेगा डॉट Carrd.co उसका आपको यूज़ करना पड़ेगा। Then यहाँ पे इनका प्रो लाइट प्लान है, ये डॉलर नाइन पर ईयर का है, यहाँ पे ब्रांडिंग नहीं रहेगी, लेकिन यहाँ पर भी आप लोग कस्टम डोमेन को नहीं यूज़ कर सकते हो। Then pro standard plan है जो कि डॉलर नाइनटीन पर ईयर का है एक साल के लिए, इसमें यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी और कस्टम डोमेन भी मिल जाएगा। और यहाँ पे टेन वेबसाइट्स रहेगी। प्रो प्लस प्लान में यहाँ पे ट्वेंटी फाइव वेबसाइट्स रहेगी, डॉलर फोर्टी नाइन पर ईयर है। यहाँ पर आप लोग कस्टम डोमेन्स भी यूज़ कर सकते हो, कोई ब्रांडिंग नहीं रहेगी और एडवांस फॉर्म के ऑप्शंस भी आपको मिल जाएंगे। इनका कौन सा बेस्ट प्लान है वो मैं आपको आगे बताऊंगा और जो भी इनकी प्राइसिंग है एट प्रेजेंट जो भी बेस्ट प्राइसिंग रहेगी वो आपको मेरे नीचे दिए गए लिंक के थ्रू मिल जाएगी। तो आप लोग खुद जाके यहाँ पे प्राइसिंग चेक कर सकते हो मेरे नीचे दिए गए लिंक के थ्रू। मेरे पास जो प्लान है वो है इनका प्रो प्लस प्लान। उस पर फिलहाल मैंने ये वाली वेबसाइट होस्ट करके रखी है K P demo dot Carrd dot co. यहाँ पर मैंने कस्टम डोमेन को कनेक्ट नहीं किया है एट प्रेजेंट। अब अगर यहाँ पर मैं इसके यूज़र interface पे आऊँ तो जैसे ही आप लोग लॉगिन करोगे आपको इस तरह का यहाँ पे interface देखने को मिल जाएगा। ये तीन मैंने डेमो और सैम्पल वेबसाइट्स बनाई है Carrd के ऊपर एंड यहाँ पे जितनी भी आप लोग वेबसाइट्स वगैरह ऐड करोगे वो इस तरीके से यहाँ पे ऐड हो जाएगी। एडिट करने के लिए यहाँ पर आपको एडिट का ऑप्शन मिल जाएगा और ये ऑप्शन शेयर करने के लिए है, अगर मुझे किसी दूसरे Carrd यूज़र को एक्सेस देना है तो इसके थ्रू मैं दे सकता हूँ। Then अगर मुझे ट्रांसफ़र करना है किसी दूसरे Carrd यूज़र को तो वो ईजिली यहाँ पर हो सकता है, इसके डुप्लीकेट वेबसाइट बना सकता हूँ। Then यहाँ पर जाके मैं साइट की सेटिंग्स वगैरह चेंज कर सकता हूँ, क्या नाम रहेगा, डोमेन मुझे कनेक्ट करना है कि नहीं करना है, साइट का मेटा डेटा वगैरह, वो सारी चीज़ें यहाँ से चेंज हो सकती है। टेम्पलेट्स की बात करूँ तो जिनका टेम्पलेट कलेक्शन है वो काफ़ी अच्छा है। पांच सेक्शन में यहाँ पर इसको डिवाइड किया गया है कि आपको प्रोफाइल बनानी है, कि लैंडिंग पेजेस बनाने हैं, कि कोई फॉर्म वगैरह बनाना है या पोर्टफोलियो बनाना है, वो सारी चीज़ें यहाँ से आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। टोटल यहाँ पे जो टेम्पलेट्स है वो है वन वन ज़ीरो और जो फ्री टेम्पलेट्स है वो है यहाँ पर अराउंड सिक्सटी सेवन। जैसे ये प्रो टेम्पलेट है तो प्रो के लिए यहाँ पर आपको पेड प्लान लेना पड़ेगा और ये जितनी भी टेम्पलेट्स है इन सब का आप लोग यहाँ पर फ्री में यूज़ कर सकते हो। For example this one can be use, this one can be use for free. अगर आपको डेमो देखना है तो जैसे आप लोग डेमो पे क्लिक करोगे, ये रहा इसका डेमो। अगर आपको पसंद है तो आप लोग इसको यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो बायो वगैरह पेजेस बनाते हैं हम लोग इंस्टाग्राम के लिए, उसके लिए भी यूज़ हो सकता है। आपको लैंडिंग पेजेस बनाने हैं मोबाइल के लिए या फिर किसी प्रोडक्ट सर्विस के लिए। एडिटर की बात करूँ तो जैसे ही आप लोग एडिटर खोलोगे आपको यहाँ पे इस तरह का interface देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको गाइडलाइंस मिल जाएंगी स्टार्टिंग में कि कौन सा बटन यहाँ पे किस काम के लिए यूज़ होता है।
एंड काफ़ी इजी है, ड्रैग एंड ड्रॉप यहाँ पर इसको किया जा सकता है, एलिमेंट्स को ड्रैग एंड ड्रॉप ईजीली यहाँ पर किया जा सकता है। अंडू करने के लिए भी यहाँ पर ऑप्शन है, ऊपर से अंडू रीडू हो जाता है। और बाकी सेटिंग्स की बात करूँ तो यहाँ पर पेज लेआउट है, पेज स्टाइल है कि आपको पेज यहाँ पर कैसा चाहिए। जैसे फिलहाल ये बॉक्स में है, मुझे बॉक्स में नहीं चाहिए, मुझे वाइट बॉक्स चाहिए या फिर टॉल बॉक्स चाहिए या फिर डिफ़ॉल्ट चाहिए, वो सारे यहाँ पे पेज के ऑप्शन सेलेक्ट किया जा सकते हैं। सेंटर में चाहिए, क्या विड्थ चाहिए, क्या उसके बैकग्राउंड में आएगा, वो सारी चीज़ें पेज स्टाइल से यहाँ पर हो जाएगी। देन बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड बेसिकली मीन्स बैकग्राउंड अगर आपको सेट करना है, कलर में करना है या फिर कोई ग्रेडियंट यूज़ करना है या फिर कोई इमेज वगैरह चाहिए। Then coming on to elements, ये सारे कुछ एलिमेंट्स हैं जिसको ऐड किया जा सकता है। For example let me add an image, image को यहाँ से हम लोग सिलेक्ट कर सकते हैं, फिर मैं इसको ड्रैग कर सकता हूँ कि ये मेरे कंटेनर के अंदर आ जाए, यहाँ पर मैं अपलोड कर दूँगा और जो भी बेसिक सेटिंग्स है वो यहाँ पर आपको लेफ्ट पैनल पर मिल जाएगी। टेक्स्ट फॉर्मेटिंग की बात करूँ तो वो यहाँ पर मुझे कुछ अच्छी नहीं लगी है। फॉर एग्जांपल ये एक टेक्स्ट को इंसर्ट किया है तो अगर मुझे बोल्ड, बोल्ड करना है तो मुझे यहाँ पर इस पर कुछ कोड्स का यूज़ करना पड़ेगा, दो बार स्टार आगे लगाना पड़ेगा, दो बार स्टार पीछे लगाना पड़ेगा। उसी तरह बोल्ड इटैलिक करना है तो मुझे यहाँ पे तीन स्टार लगाने पड़ेंगे आगे पीछे, तब ये इटैलिक होगा। Now card को यहाँ पे बनाया गया था सिंपल करने के लिए, ये चीज़ डेफिनेटली यहाँ पर सिंपल नहीं है। इसको यहाँ पर एक यूज़र interface के थ्रू इम्प्लीमेंट किया जा सकता था, कर देते तो काफ़ी अच्छा रहता। तो टेक्स्ट फॉर्मेटिंग मुझे इसकी अच्छी नहीं लगी है। देन टेबल की टेक्स्ट फॉर्मेटिंग की बात करूँ तो वो भी मुझे अच्छी लगी है। फॉर एग्जांपल ये टेबल है, अब मुझे अगर इसमें इंसर्ट करना है तो पहले मैं यहाँ पे करूँगा, देन रोज़ को यहाँ पे करूँगा, एक एंटर मारूंगा और फिर इस तरीके से यहाँ पर मेरा टेबल बनेगा। और अगर मान लो मैंने कुछ यहाँ पे गलत कर दिया तो मेरा पूरा टेबल बिगड़ जाएगा। तो इसको काफ़ी अच्छे से आपको ध्यान से बनाना पड़ेगा। Table formatting again can be improved. एक और चीज़ जो मुझे टेक्स्ट फॉर्मेटिंग में अच्छी नहीं लगी वो थी इसके फॉन्ट्स के बारे में। फॉर एग्जांपल ये मैंने टेक्स्ट को सिलेक्ट किया, अब मैं अगर यहाँ पे इस पर फॉन्ट पे सिलेक्ट करूँगा, एक तो कस्टम फॉन्ट्स को आप लोग अपलोड नहीं कर सकते हो, ठीक है, लेकिन यहाँ पर फॉन्ट का प्रीव्यू भी नहीं बता रहा है कि अगर मैं यहाँ पर ये यूज़ करूँ शिवो फॉन्ट तो कैसा दिखेगा, तो वो ऐसा दिखेगा। और मुझे पॉपअप पर भी यहाँ पर कोई प्रीव्यू नहीं देखने को मिल रहा है। जब तक मैं फॉन्ट को सिलेक्ट नहीं करूँगा मुझे नहीं पता चलेगा वो फॉन्ट एक्चुअल में कैसा दिख रहा है। देन एलिमेंट्स में यहाँ पर हमारे पास ऑडियो भी आ जाती है, लेकिन हम लोग ऑडियो में यहाँ पर उसको अपलोड नहीं कर सकते हैं, सिर्फ आप लोग लिंक शेयर कर सकते हो जो भी आपके ऑडियो फाइल का लिंक है। अब इससे पहले यहाँ पर मैं आगे बढ़ूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि मुझे इस वीडियो के लिए Carrd के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग मैंने नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हो मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। Thank you. अब हम लोग बात करते हैं स्पीड के बारे में। हालांकि website builder यहाँ पर स्पीड के लिए नहीं जाने जाते हैं, फिर भी मैंने स्पीड टेस्ट यहाँ पर करके देखा। ये मेरी वेबसाइट है K P demo dot dot carrd dot co, जिस पर मैंने स्पीड टेस्ट किया और जो यूएस से मुझे यहाँ पर स्पीड मिली है वो है 2.59 सेकंड्स की, जो कि काफ़ी अच्छी है कंसिडरिंग एक ये website builder है जहाँ पे मैंने पाँच मिनट के अंदर अपना पूरा लैंडिंग पेज बना दिया उसमें मुझे यहाँ पर 2.59 सेकंड की स्पीड मिली है, जो कि बहुत अच्छी है। इंडिया की स्पीड की बात करूँ तो यहाँ पे मुझे 3.96 सेकंड मिली है, अप्रॉक्स 4 सेकंड की लोडिंग टाइम है, जो कि काफ़ी अच्छा है। अगेन website builder के लिए ये स्पीड काफ़ी अच्छी है। अप टाइम की बात करूँ तो अप टाइम के टेस्ट मैंने अभी तक नहीं किए हैं, बट मैं इसको रेगुलरली अपडेट करते रहूँगा अपने ब्लॉग के ऊपर। आपको मेरे ब्लॉग आर्टिकल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, तो अगर आपको अप टाइम डेटा जानना है तो आप लोग वो जाके पढ़ सकते हो। अब अगर इसके कुछ इंटीग्रेशन की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग गूगल एनालिटिक्स को इंटीग्रेट कर सकते हो, पेमेंट के लिए स्ट्राइप और पेपाल के ऑप्शन है, गम रोड को इंटीग्रेट कर सकते हो, टाइप फॉर्म भी है, जेपियर भी है अगर आपको कुछ ऑटोमेशन वगैरह रन करने हैं तो। ईमेल प्लेटफॉर्म्स की बात करूँ तो यहाँ पर टोटल ग्यारह ईमेल प्लेटफॉर्म्स है, जैसे कि मेल चिम्प, सेंड फॉक्स, जिनके थ्रू आप लोग यहाँ पर ईमेल्स को इंटीग्रेट कर सकते हो। एम्बेड का भी यहाँ पर ऑप्शन है, मैं कुछ भी चीज़ यहाँ पर एम्बेड कर सकता हूँ। जो उसका एम्बेड का एलिमेंट है उसमें यहाँ पर मैं कोई भी कोड डाल सकता हूँ या फिर कोई भी आई फ्रेम डाल सकता हूँ। तो basically you can add anything on your web page with this embed button. For example मुझे कोई पॉपअप डालना है, मैं किसी पॉपअप सर्विस का यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर उसका कोड ईजिली एम्बेड कर सकता हूँ, कोई भी जावास्क्रिप्ट वगैरह। customer support की बात करूँ तो मेरे एक्सपीरियंस में वो थोड़ा स्लो था, 24 आवर्स के अंदर आपको रिप्लाई मिल जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं रहता कि इंस्टेंट customer support यहाँ पर आपको देखने को मिले। नॉलेज बेस की बात करूँ तो यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंटेशन और कुछ हेल्पफुल आर्टिकल्स वगैरह मिल जाएंगे, लेकिन मेरे एक्सपीरियंस में उसका जो कलेक्शन था वो थोड़ा लिमिटेड था। फिर फीचर्स की बात करूँ तो जो मुझे इसका फीचर अच्छा लगा है वो है वेबसाइट शेयरिंग का। आप लोग वेबसाइट्स को यहाँ पे शेयर कर सकते हो, दूसरे यूज़र के साथ में उसको ट्रांसफ़र कर सकते हो, या फिर वेबसाइट का एच टी एम एल वाला जो वर्जन है उसको भी यहाँ पर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। बेस्ट प्लान के बारे में बात करूँ तो अगर आप लोग स्टार्ट कर रहे हो, आपको ब्रांडिंग वगैरह से कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो जो इनका फ्री प्लान है वो अच्छा रहेगा, बस इस पर ब्रांडिंग रहेगी तो ब्रांडिंग से प्रॉब्लम नहीं है तो फ्री प्लान से स्टार्ट कर लो। अगर आप लोग क्लाइंट्स वगैरह के लिए काम कर रहे हो या फिर आपके ही कोई प्रोफेशनल प्रोजेक्ट्स वगैरह हैं जिसको आपने मोनेटाइज वगैरह भी किया है, तो फिर जो इनका प्रो स्टैंडर्ड प्लान है जो कि डॉलर नाइनटीन पर ईयर में है उसको आप लोग ले लो। यहाँ पर आपको कस्टम डोमेन भी मिल जाएगा और टेन वेबसाइट्स भी रहेंगी। तो मेरे हिसाब से ये काफ़ी वैल्यू फॉर मनी प्लान रहने वाला है बहुत सारे यूज़र्स के लिए। तो जो डॉलर नाइनटीन वाला प्लान है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है और अफोर्डेबल भी है। आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से जाके चेकआउट कर सकते हो इफ़ यू वांट. अब अगर कुछ वेबसाइट्स के बारे में बात करूँ जो यहाँ पे Carrd का यूज़ कर रही हैं, तो deck off dot carrd dot co करके इनका एक सब डोमेन है जहाँ पे इन्होंने वेबसाइट्स को लिस्ट किया है जो सब यहाँ पे Carrd का यूज़ कर रहे हैं। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो किस तरह के वेबसाइट्स बना सकते हैं आप लोग, मैं इसका आपको क्विक डेमो दे, दे देता हूँ। फॉर एग्जांपल एक ये है, इन्होंने यहाँ पे अपना एक इंस्टा बायो लिंक बनाया है जिसमें ये सारी चीज़ें इंक्लूड करी है। It is looking nice and clean. Then we have this website, यहाँ पर एक डिजिटल प्रोडक्ट को सेल किया जा रहा है। अगेन ये यहाँ पर Carrd के थ्रू ही बनी है, तो डिजिटल प्रोडक्ट्स भी अगर आपको सेल वगैरह करने हैं तो इसका यूज़ कर सकते हो। देन ये एक वेबसाइट है जहाँ पे ईमेल्स को कलेक्ट किया जा रहा है। ईमेल वगैरह अगर कलेक्ट करने हैं, काफ़ी ईजी और क्विक Landing Page है।
देन यहाँ पर एक फ्रीलांसर हैं जिन्होंने यहाँ पर अपने बारे में बताया है क्या क्या वो करती हैं, क्या है उनके बारे में। It is a good website, काफ़ी अच्छी तरीके से, क्लीन तरीके से इसको यहाँ पर बनाया गया है। अब इससे पहले मैं इसके प्रोज के बारे में बात करूं, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। अब अगर इसके कुछ प्रोज के बारे में बात करूं तो काफ़ी ईजी है इसको यूज़ करना, अफोर्डेबल है, फ्री प्लान भी यहाँ पर अवेलेबल है, टेम्पलेट कलेक्शन काफ़ी अच्छा है, क्विक लैंडिंग पेजेस बना सकते हो, डिज़ाइन करना यहाँ पे काफ़ी ईजी है, कोड्स को एम्बेड किया जा सकता है जावास्क्रिप्ट के आई फ्रेम को, एडवांस फॉर्म के ऑप्शंस भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। अब अगर इसके कुछ कॉन्स के बारे में बात करूँ तो जो टेक्स्ट फॉर्मेटिंग है वो मुझे पसंद नहीं आई है, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग में यहाँ पे इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, कस्टम फॉन्ट का कोई ऑप्शन नहीं है, टेबल्स अगेन मुझे पसंद नहीं आए हैं, और ये यहाँ पर सिर्फ वन पेज वेबसाइट्स के लिए ही यूज़ किया जा सकता है। अगर आपको मल्टी पेज वेबसाइट्स बनानी है या फिर ई कॉमर्स स्टोर बनाना है टोटली, या फिर ब्लॉग वगैरह बनाना है तो उसके लिए ये नहीं है। Now coming on to bottom line, अगर आप लोग कोई एक ऐसा website builder ढूंढ रहे हो जिसके थ्रू आप लोग क्विकली लैंडिंग पेजेस बना सको, वन पेज लैंडिंग पेजेस या फिर इंस्टा बायो लिंक्स, या फिर आप, अगर आपको ईमेल्स कलेक्ट करने हैं, डिजिटल प्रोडक्ट्स को सेल करना है, तो फिर मेरे हिसाब से Carrd एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा। लेकिन अगर आपको पोर्टफोलियो वेबसाइट्स बनानी है या फिर ब्लॉग बनाना है या फिर ई कॉमर्स स्टोर बनाना है, सो उस सिनेरियो में Carrd एक अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा। So if you need to create landing pages for your client और for yourself quickly at affordable prices, then Carrd is the one that you should go for. So that is it for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए आप लोग परचेस कर सकते हैं मेरे नीचे दिए गए लिंक के थ्रू। और I will see you guys in the next one. Good bye.